मन में थी समाज सेवा की चाहत तो कठिन परिश्रम, लगन के साथ मेहनत कर बन गए IPS. ये है जमुई के SP चंद्र प्रकाश, जिनके काम की जिले में खूब तारीफ हो रही है। संकल्प, परिश्रम और प्रयास, इन तीन मूल मंत्र के सहारे कोसी इलाके के एक परिवार का युवक आईआईटी कानपुर से डबल बीटेक और एमटेक की पढ़ाई पूरी कर एक अच्छे कंपनी में अच्छे पैकेज पर नौकरी तो ज्वाइन कर ली, लेकिन उनको ये नौकरी रास नहीं आई। नौकरी छोड़ी, फिर तैयारी की सिविल सर्विस परीक्षा की और परिणाम ये हुआ कि पहले प्रयास में पीटी और दूसरे प्रयास में क्रैक किया सिविल सर्विस की परीक्षा और अब दे रहे हैं जमुई में सेवा। जमुई के नव पदस्थापित एसपी चंद्र प्रकाश ने कई बिंदुओं पर खुलकर बात की और पदभार संभालते ही जमुई के लोगों को लेकर बड़ी बात कह दी।
सर, पहला सवाल ये होगा मेरा कि कोसी इलाके से आते हैं, कोसी की त्रासदी को हर साल लोग झेलते हैं, आपकी नज़रों में क्या इसका उपाय है कि लोग इससे निजात पा सकें?
देखिए, इस पे तो मेरा बोलना उचित नहीं होगा क्योंकि मैं भी अभी सरकार का ही पार्ट हूँ। इसमें सरकार जो है और दोनों ही जो केंद्र सरकार है और जो राज्य सरकार है, दोनों ही उचित जो है स्टेप्स ले रहे हैं। और जो आप देख रहे हैं अभी भी आपदा का समय आया हुआ है, तो सरकार उस पर जो है जो भी कदम होती है, जो भी राहत कार्य होते हैं और जो भी इसमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर चेंजेस है उसके बारे में सरकार जो है हर जगह जो है काफ़ी पब्लिक में उन्होंने बताया ही है, सरकार जो ऑफिशियली जो स्टेटमेंट दिया है, तो वही मेरा भी है। और बाकी आप जो है आशा है कि जो अभी लोग जो परेशान हो रहे हैं उन्हें जल्द जो है राहत मिल जाएगी। धन्यवाद।
सर, बचपन से आप बहुत मेधावी रहे हैं, जो जानकारी मुझे इकट्ठा हुई है, सहरसा से लेके फिर देवघर, फिर रांची तक का सफ़र, फिर आईआईटी कानपुर के बाद सिविल सर्विस सर्विसेज, मोटिवेशन कहाँ से मिला सर ये?
देखिए, बिहार में तो एक रहता ही है, जैसे कि आप लोगों को पता है कि यहाँ पे बच्चे काफ़ी इंस्पायर्ड रहते हैं सिविल सर्विसेज को लेकर के। तो बचपन में मैं भी बहुत इंस्पायर्ड था, फिर बाद में जो है इंजीनियरिंग स्ट्रीम में चला गया तो थोड़ा इस जो सिविल सर्विसेज है इससे दूर चला गया था। लेकिन जॉब करने के उपरांत जो है मेरे को रियलाइज़ हुआ कि अगर जो एक समय सीमा होती है, जैसा कि आपको पता है सिविल सर्विसेज देने की, तो अगर मुझे करना है, अगर पब्लिक सर्विसेज में जाना है, क्योंकि देखिए सेटिस्फेक्शन एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको आ, आ, मतलब जॉब से और ख़ास करके कॉर्पोरेट जॉब से मिलना ये और पैसे ज़्यादा होने की वजह से मिलना, ये हर केस में पॉसिबल नहीं है। सबका अपना अपना एक सेटिस्फेक्शन होता है।
कुछ लोग जो है सक्सेस अपने पैसों से या फिर कॉर्पोरेट में हायर लैडर चढ़ के जो है उससे पाते हैं और बाकी कुछ लोग जो है फिर उन लोगों में रहती है कि कुछ जो है बाकियों के लिए क्या किया हमने, उसे सेटिस्फेक्शन मिलती है। तो उसी समय एक ऊहा-पोह की थी मेरे लाइफ में डिलेमा था कि क्या करना है। तो मैंने डिसाइड किया कि नहीं अब जो है अगर समय है यही तो मैंने करीब डेढ़ साल के आसपास जॉब किया था प्राइवेट सेक्टर में। उसके बाद फिर जो है छोड़ करके फिर यूपीएससी इसलिए दिया था कि जो ओवरऑल पब्लिक सर्विस से जो सेटिस्फेक्शन है वो प्राप्त कर सकूँ।
सर, जहाँ तक मैंने आपके बारे में अध्ययन किया उसमें जानकारी मुझे मिली है, या सच है या गलत पता नहीं, कि फोर्थ या फिफ्थ में जब थे आप तब किसी का स्पीच सुन के आपको आईएएस या IPS बनने का मोटिवेशन मिला।
नहीं, इन सब पे बोलना उचित नहीं होगा, ये ज़्यादा वो बात सही है। उस समय हमें एक अवार्ड मिला था वहाँ के जो डीएम सर थे उस समय, तो उसी समय मेरे को पता भी चला था कि डीएम कुछ होते हैं। तो जी ज़रूर ये बात है।
सर, पहले प्रयास में पीटी, दूसरे प्रयास में सफलता, ये जमुई में एक जिला के रूप में पहली पोस्टिंग आपकी है। जमुई के पहले कहाँ कहाँ आपने अपना योगदान दिया?
इससे पहले मैं एएसपी रक्सौल था, उसके बाद फिर एएसपी भोजपुर सदर आरा में था, उसके बाद सिटी एसपी सेंट्रल में था।
सर, एज ए एसपी पहली पोस्टिंग है जमुई, कितनी बड़ी चुनौती है जमुई?
जी। देखिए, जमुई जो है बहुत ही पुलिसिंग के पर्सपेक्टिव से बहुत ही वैरायटी है यहाँ पे। बेसिकली जो प्रॉब्लम्स जो है, जो क्रिमिनल जो है वो विभिन्न एलिमेंट्स के हैं। जैसे मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे जो है जो एल डब्ल्यू ई भी अफेक्टेड रहा है और अभी भी जो है पूर्णतया जो है समाप्त नहीं हुआ है। कुछ लोग अभी भी इसमें एक्टिव हो सकते हैं और अगर उस पर जो है पुलिसिंग अच्छे से नहीं की जाए तो पुनर् जो है उनके जीवित होने की भी आशंकाएँ रहती है बनी हुई। साथ ही जो है जो प्रोफेशनल क्राइम्स है वो भी होती हैं यहाँ पे, जो मैंने अभी तक जो देखा है। और उसके साथ जो है यहाँ पे जैसे साइबर क्राइम भी हो रहा है कुछ एरिया में, इसकी सूचनाएँ प्राप्त हो रही है। तो यहाँ पे जो है काफ़ी विभिन्न तरीके के क्राइम जो है इस पर अलग-अलग जो प्लानिंग करके जो है काम हम लोग करेंगे। तो ये यही यहाँ का चैलेंज है और आशा करता हूँ कि मैं जो है इस पे इन सब चीज़ों पे जो है अच्छे से काम कर पाऊँगा आगे आप लोगों के सबकी मदद से।
कुछ प्लानिंग होगी अपराध और नक्सल नक्सल पे कैसे काबू पाया जाए? काफ़ी हद तक तो कंट्रोल में है, लेकिन कुछ तो प्लान किए होंगे।
जी, जो हमारे दिशा निर्देश है जो ऊपर से आते रहते हैं उन, उन्हीं को जो है हमें अच्छे से इम्प्लीमेंट करवाना है। उसमें दो तीन चीज़ें हैं कि जो प्रॉपर जो है इंटेलिजेंस जो मैकेनिज्म है उसको सुदृढ़ करना है विभिन्न स्रोतों से, चाहे वो ह्यूमन इंट हो, ओपन सोर्स इंट हो, या फिर जो है जेल के संबंध में जो इंटेलिजेंस है। तो इन सब पे हम लोग काम कर रहे हैं, स्टार्ट किया है हम लोगों ने। पहले से भी काम कर रहे थे, जो पिछले वाले एसपी साहब थे उन्होंने काफ़ी बढ़िया सिस्टम यहाँ पे बनाया था, उसको हम लोग और मजबूत करने की कोशिश करेंगे। साथ ही जो जो नोन क्रिमिनल्स हैं उन पे हम लोग जो है बहुत ही टाइमली मैनर में उसको जो है हम लोग वेरिफिकेशन हर एक पीरियोडिकल एक चार्ट बना के करेंगे कि वो अभी क्या कर रहे हैं, अभी फिर से क्राइम में तो इन्वॉल्व नहीं हो गए। तो हमारा जो है ये प्रिवेंशन के एस्पेक्ट से जो है हम लोग इन सब चीज़ों पे जो आसूचना संकलन है प्लस जो पूर्व के जो एक्यूज्ड है उन पे जो है निगरानी रखना, ये हमारा मेन रहेगा। साथ ही जो है लोगों से जो है जो भी सूचना प्राप्त होंगी उसके लिए हम लोग ओपन रहते हैं हमेशा, और मैं भी उसमें जो है ट्रांसपेरेंसी रखना चाहता हूँ। तो लोगों से मिलना, लोग जो अपनी परेशानियाँ बता रहे हैं, जो मान लीजिए ट्रैफिक की समस्याएँ हैं, कहाँ ज़्यादा इशू हो रही है, तो इन सब पे भी जो है हम लोग हमेशा अपने जो है सिस्टम को खुला रखेंगे। और हमारा यही निर्देश भी है कि जो लोगों की जो जो बेसिक जो समस्याएँ हैं उसको सब जो है हम लोग एकदम टॉप प्रायोरिटी करते हुए उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।
सर, ऐसा देखा गया है कि जब भी आप जनता दरबार लगाते हैं लोगों की काफ़ी भीड़ होती है और ख़ास करके लैंड डिस्प्यूट का मामला ज़्यादा रहता है। तो आपको लगता नहीं है कि थाने स्तर पे वो उनकी समस्या सुनी नहीं जाती या थानेदार उनकी उनकी आवाज़ सुनते नहीं हैं या कहीं कुछ लापरवाही है?
देखिए, इसमें दो तीन चीज़ें हैं। पहले तो मैं ये कहूँगा कि मैं आशा करता हूँ कि लोगों की संख्या कम हो, कि अगर यहाँ पे आ रहे हैं तो इसका मतलब ऑब्वियसली वो सेटिस्फाइड नहीं रहे नीचे से। आ, लेकिन मेरी जो आ, एक और समझ मैंने देखा है कि कई लोग थाने पे जाते भी नहीं हैं पूर्व में। जब उनसे मैं पूछता हूँ कि क्या आप इस समस्या को लेकर के थाने पे गए थे, तो मेरी आशा है कि लोग जो है ज़्यादा, क्योंकि एक सिस्टम में उनको शायद लग रहा है कि शायद एसपी ही जाके ठीक कर पाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। हम लोग जो अगर सिस्टम अगर एक व्यक्ति पे केंद्रित हो जाएगा तो फिर वो सिस्टम की फेलियर है, और एक व्यक्ति से संभव भी नहीं है कि हर चीज़ को आप ठीक कर सकें। तो हमारा मेन काम जो है, जो सीनियर ऑफिसर रहता है, वो रहता है कि सिस्टम के हर लेवल को जो है चुस्त दुरुस्त किया जाए, जिससे कि सिस्टम हर लेवल पे अच्छे से काम करे और लोग जो जहाँ पे उनकी शिकायतें जा रही हैं सबसे पहले वहीं पे जो है ज़्यादातर केसेस जो है वहीं पे सॉल्व हो जाए। लेकिन फिर भी मैं लोगों से, जितना भी लोग आते हैं सबसे मिल के यही उनको आश्वासन देता हूँ कि जो भी उनकी कार्रवाई है वो हो जाएगी तुरंत। और आशा है कि इसमें कम मेरे से मिलने वाले लोगों में जो है टाइम के साथ कमी आएगी, क्योंकि हमारे जो उनको भी जानकारी होनी चाहिए कि जो उनकी समस्याएँ हैं वो नीचे के अच्छे ऑफिसर जो है वो भी सॉल्व कर सकते हैं, और जिसमें परेशानी जेन्युइन रहती है उसको हम लोग जो है उचित दिशा निर्देश और जो भी कार्रवाई हम हमसे अपेक्षित है वो हम करके जो है उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं।
पुलिस पब्लिक फ्रेंडली, ऐसे तो कहा ही जाता है कि पुलिस पब्लिक फ्रेंडली होता है, लेकिन उसको और बेहतर बनाने के लिए सर के दिमाग में और कुछ प्लानिंग चल रही है?
जी, जो देखिए जो हमारे जो पीएचक्यू से इसके संबंध में जो जो दिशा निर्देश आए हैं उसके संबंध में आपको अवगत कराऊंगा कि जैसे महिला हेल्प डेस्क है, तो हर जो थाने हैं उसमें एक महिला हेल्प डेस्क की प्रतिनियुक्ति, जिसमें कि महिला ऑफिसर और महिला सिपाही ही जो है उस डेस्क पर रहेंगे और उनके द्वारा जो एक रजिस्टर का भी संधारण किया जाएगा। तो इस सब पे मैं जोर दे रहा हूँ। जब भी अभी जा रहा हूँ तो उसको मैं देख रहा हूँ कि ज़्यादातर थानों में उसकी अच्छे से जो है कार्रवाई की जा रही है महिला हेल्प डेस्क के द्वारा। इसी को हम लोग और सुदृढ़ करेंगे। उसमें मैंने कुछ कुछ जगह नए प्रतिनियुक्ति करने के लिए भी आदेश दिए हैं, और जहाँ जहाँ खाली रिक्तियाँ हो गई थी। और ये ये महिला और जो जो कमज़ोर वर्ग है उनके बारे में हो गया। बाकी भी जो है जो पुलिस फ्रेंडली का जहाँ तक बात है तो हम लोग आपको पता होगा कि ये पहले एस डिस्ट्रिक्ट में आया करता था क्योंकि एल डब्ल्यू अफेक्टेड था, नक्सल अफेक्टेड हुआ करता था। तो इसमें हमारे पास जो है कम्युनिटी पुलिसिंग के हेड में जो कुछ इवन फंड्स भी आते हैं और इन जनरल भी हम लोग जो है कम्युनिटी पुलिसिंग के डायरेक्शन में पूर्व में भी मैं देख रहा हूँ कि पिछले सालों में भी जो है काफ़ी जो है कैंप्स लगाए गए हैं, कुछ सामान बांटे गए हैं, जैसे ब्लैंकेट्स हो गए या फिर मेडिकल के कुछ जो है फार्मेसी की चीज़ें जो दवाइयाँ बांटी गई है। तो इसको हम लोग आगे रखेंगे और इसको आगे भी करते रहेंगे और ये इससे जो है और ख़ास करके ऐसे अफेक्टेड एरियाज़ में जहाँ पे कि पूर्व में जो है कुछ नक्सल गतिविधि हुई थी, उस उन लोगों को जो है समाज से जो है और जो जो कह सकते हैं कि आप जो मुख्य समाज की धारा है उसमें जोड़ने में हम लोग जो है पूरा कार्रवाई करेंगे। और इसमें जो है सिविल प्रशासन को भी मैंने मैम से भी बात किया है, डीएम मैम से भी, तो इसमें हम लोग जो है सब मिल करके जो है सिविल प्रशासन की भी वहाँ पे कैंप्स लगाने की आगे जो है बनाएंगे। जैसे ये पूजा खत्म होता है हम लोग जो है पूरा मूव करेंगे और लोगों के साथ जो है साझा करेंगे कि क्या क्या समाज में जो है हम लोग बेटर कर सकते हैं, जो भी सरकार की सेवाएं हैं उनके उन जो भी सिविल सेवाएं हैं, जो भी पुलिस की सेवाएं हैं, उनको उपलब्ध कराने की पूरी जो है कोशिश हमारी रहेगी।
दो बड़ा चैलेंज देखने को मिलता है, एक बालू माफिया का की रंगदारी या उस, उसके द्वारा जो कारोबार है वो, एक दारू माफिया का, इसको कैसे टैकल करेंगे सर?
देखिए, इसमें कार्रवाई हमारी जो है डेली बेसिस पे हो रही है, जैसा कि आप देख ही रहे होंगे हमारे रोज़ एफआईआर हो रही है, लोगों को रेड्स हो रही है, उनके विरुद्ध चेक पोस्ट हमारे काम कर रहे हैं, सब जगह जो है अब जो मैन पावर की जो भी कमियां थी वो हमने फुलफिल कर दिया है। इसमें जो जैसा कि आपको पता होगा कि सरकार ने भी जो है सीसीए जो कानून है उसको बदलाव करते हुए जो है हमें निरोधात्मक कार्रवाई करने की भी जो है ज़्यादा छूट दी है। अब जो है जो शराब माफिया है या जो बालू माफिया है उनके विरुद्ध भी हम लोग सीसीए का प्रस्ताव भेज सकते हैं, तो हमने भेजना भी प्रारंभ किया है, अभी और भी चिन्हित करवा रहा हूँ मैं। तो ऐसे जो भी माफिया एलिमेंट है उस पर हम लोग जो प्रिवेंटिव एक्शन भी लेंगे और साथ के साथ जो रेड्स और जो चीज़ें चल रही है वो तो चलती ही रहेंगी। साथ में मैं खुद जो है अभी डीएम मैम से भी मैंने बात किया है, हम लोग जो है खुद में भी टीम की तरह निकल करके जो है इस पर जो है औचक जो है हम लोग इसको छापेमारी करेंगे और इसमें जो है जितनी भी बरामदगी और जो भी अरेस्टिंग और एफआईआर हुआ है इसमें और वृद्धि लाने की कोशिश करेंगे।
क्या संदेश देंगे जमुई को युवाओं को या फिर यहाँ के अपराधियों को, अपराधियों को थ्रेटनिंग और युवाओं को संदेश?
देखिए, युवाओं से यही संदेश है कि पहले तो आप जो है अपने जो भी काम कर रहे हैं उसमें रुचि लें और अच्छे से काम करें, और एक बार अगर वो आप कर रहे हैं तो जो है आप ऐसे ही समाज के लिए जो है एक प्रोडक्टिव एलिमेंट के तौर पे आएंगे और कोशिश करें कि जो है आपराधिक तत्व से दूर रहें। जो भी आजकल जो सोशल मीडिया जो एक बैड इन्फ्लुएंस का काम कर सकती है लोगों के लिए, उसको जो है एक बैलेंस्ड वे में यूज़ करें, उसकी अच्छाइयाँ भी है उसको यूज़ करें। और दूसरा ये कि अगर कोई सूचना रहती है तो एकदम फ्री है, हमसे शेयर कर सकते हैं, मेरे ऑफिस में आ सकते हैं, फ़ोन नंबर से व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। तो हम आपकी जो भी परेशानियाँ हैं, जो भी अगर कोई सूचना है जो आप देना चाहते हैं तो एकदम खुले तौर पे आप साझा करें, हम उसको जो है जल्द से जल्द उसके निराकरण की कोशिश करेंगे, हमारी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी। और जो अपराधी है उनके विरुद्ध तो मैंने आपको बताया ही, हम कठोर से कठोर कार्रवाई कर रहे हैं, करेंगे। प्रिवेंटिव एक्शन के साथ साथ जो है अगर घटनाएं होती है तो उसके बाद भी जो है उस पर उनके विरुद्ध कार्रवाई करेंगे।
आखिरी सवाल सर, बिहार तक के दर्शक ये जानना चाहते हैं कि मोस्ट एलिजिबल बैचलर हैं आप, कब सात फेरे लेंगे?
इस संबंध में बताना अभी ये समय की बात है, जब होगा तो आपको बताया जाएगा। धन्यवाद।
तो ये थे मेरे साथ जमुई के नव पदस्थापित एसपी चंद्र प्रकाश जी, जिन्होंने कहा कि बेहतर पुलिसिंग इनके कार्यकाल में जमुई वासियों को देखने को मिलेगा। राकेश कुमार सिंह, बिहार तक, जमुई।